बूर्णिंग तो आल स्टुडेंट्स एंड और माई फ्रेंड्स संतलाल असोशेट प्रोफेसर जुलोजी गवर्मेंट जुलोजी आपीजी कॉलेक्चुरू आज का टॉपिक अपन ले रहे हैं हाय कॉडेट्स का पिछले वीडियो जो आये वो लॉवर कॉडेट्स के थे और आज हाय कॉडेट्स कि या के त्रिणियेटा या यू कॉडेटा के बारे में आपन अध्यन करेंगे कि ए गुरूप फेस्था एक रिणियेटा गुरूप शैकिन आया है कॉडेटा कॉडेटा यू कॉडेटा भी देते हैं गरिक वर्ड ए यू मिन्स्ट्यू इसे वीडियो में हर्थ वीडियो में मैंने बताया गिया है यह वास्तवी करूप से यही कॉर्डेट होते हैं ग्रेनेटा सब्सकी युद्पती दो ग्रिक सब्दों से उभी है ग्रिनौन मिन्स हैड एटा मिन ग्रुप यह जन्तों का ऐसा समूर जिसमें हैड या स्कल्ल या क्रेनियम या प्रेन बॉक्स उपस्तित पाई दाता है इसको आपन लेके प्रेटा के अब क्रेटा के खेख लेगें सबसे तल्य आवास या habitat के बारे में बात परेगे यह जलीए भी हो सकते हैं जलीए औरी दोनों परकार के लिए हो सकते हैं, aerial यानि वाइदे जीवन वेटित करने वाले भी हो सकते हैं. दूसरा पॉइंट है, mostly two pair appendages, दो चोड़ी उपांग पाजाते हैं, चे वो फिंस के रूप में हो, चे वो लिंस के रूप में हो. Hand, well developed hand present, यानि शूर विप्सित शिर्ष उपस्तित होता है, और बाई ये कंकाल या एंजो स्केलेटन भी उपस्तित होगा. थर्ड, is very very important, notochord vertebral column में या कशेरुक दंड में बदल जाती है, यानि notochord transformed into vertebral column. vertebral column में numerous vertebrary पाई जाती है, कशेरुबर भी पाई जाती है, जिसको vertebral column को backbone भी या रेड़ी की हड़ी भी का आ जाता है. चोथा point है, cranium, cranium आया है, इसलिए cranium या skull या brain box, brain developed, क्योंकि नाम ही cranium आया है. चोथा है, pharynx के अंदर गिल सेट्स पाई भी जा सकते हैं और अनुपस्तित भी हो सकते हैं. एंडोस्टाइल अपसेंट, next point के है चठा, एंडोस्टाइल अपसेंट, इन हायर पॉड़ेट्स, pharynx के अधर सताय पे पाई जाने वाली ये एंडोस्टाइल, thyroid gland में modify हो जाती है, उरुपांत्री तो हो जाती है, transform हो जाती है. Important point है कि एंडोस्टाइल, lower chordate में पाई जाने वाली, एंडोस्टाइल, higher chordate में किसके साथ में समझात्ता परकट करता है, या thyroid gland का ancestor कौन है, पुर्वच कौन है, या एंडोस्टाइल से thyroid gland की उत्पती आती है, उत्पती होती है. Heart याने ardへ में कक्सम्गी संख्यात्व बहुती है, तू चंबेर बोलेंगे, डी कक्सिय बोलेंगे, डी वेशमी बोलेंगे, ऑर त्री चंबड़ भी पहाक्च्य है, त्री वेश्मी, त्री कक्षिये और चतूस वेश्मी या फोर चंबर्ड भी हो सकता है, चार कक्षिये किड्नी, लोगर नॉनकोर्टेट में प्रोनेफरिक परकार की किड्नी पाइदाती है जब अपन ओरिजन एंड एवोलेशन ओफ किड्नी बढ़ते हैं तो चार परकार की किड्नी जोती हैं, आर्की नेफरोस, प्रोनेफरोस, मीजोनेफरोस, मेटानेफरोस आर्की नेफरोस एक कालपरिक किड्नी है और प्रोनेफरोस लोगर नॉनकोर्टेटा में पाइदाती है और मिचो और मेटा नेत्रिक प्रकार की किड्नी क्रिनेटा में उपस्तित होगी जन्तू सेक्सिस सेप्रेट होते हैं लिंग पर्थक पर्थक होते हैं, नर्व और मादा अलग अलग होते हैं, यानि डायर्शियस और परजनन अधिकांस तया सेक्ष्वल या लेगिक ही होगा, दस्वा पॉइंट, डौनों परकार का डायरेक्ट भी हो सकता है, इंडायरेक्ट भी हो सकता है, डायरेक्ट यानि प पर्टेक्स इंडिरेक्ट का मजलब उसके अंदर डवलप्मेंटल स्टेज आती हैं जैसे एग आता है लार्वा और प्यूपा बनते हैं और उसके बाद में कम्प्लीट मेडामर्फासिस होगी यह तो हैं मैं डियर फ्रेंड्स क्रेणियेटा ग्रूप के दस या टैन क्रेक्टरिक्टिक फीचर्स इसमी मत्र एक ही सब्पाइलम है यह वर्टिव्रेटा और वर्टिव्रेटा संथ की जुद्वती कैसे भी देखिए आप एक लेटिन वर्ड ब्रेटी ब्रेटश मिल्स नॉटापार्ड पिछे बता भी चुका हूं में भूर्ट विडियो में आप ग्रिक वर्ड एटा का मतलब आता है जन्तों का समोग जन्तों का ऐसा समोग जिसमें नॉटाप वर्टिवेल कॉलम या नॉ जन्तों गर्ड पुपाइस्थित होती है शरी नॉटापड नहीं होगा ट्रिवेल कॉलम होगा वर्टिवेल कॉलम या एट आक आता का मतलब हुए जन्तों का समूग ऐसे जन्तों का समूग जिसमें बड़्टिवेल कॉल Может या वैकबार्ण पाई जाती है जिसमें अनेक कशे रुपाए या वर्टिबरी पढ़ाती है, पहला पॉइंट देखे आप, नॉटो कॉर्ड सप्लिमेंटेड और रिप्लेस्ट बाइ वर्टिबरल कॉलम, यानि नॉटो कॉर्ड किसमें रुपांत तो जाती है, वर्टिबरल कॉलम में, या इसको बैक बॉन भी कहा जाता है रिड़ी की हड़ी या रिड़ी रज्जू भी कहते हैं और कमपॉस्ट आफ ओवर्लेपिंग वर्टिब्री एक दूसरे की उपर चड़ती भी एक दूसरे की उपर अती व्यापन करती भी के सेरुबाई पाई जाती है जैसे सर्वाइकल में अपने साथ के अवर्लेपिंग स्रवाइकल वर्टीवी पाई जाती है बुटी इजू दिशीबल इंटू अधिकां संत्वों में तो चार भागों में विलाधित होगा हैं बेंड हैंड में यानि सिंस में नेक में धड में और तेल में कुछ शंत्वों में बोड़ी ती सब्फाहिलम इस सब्फाहिलम इस लार्जेस्ट कॉर्टेट सब्फाहिलम जिसकी अंदर लगभग 46500 स्पीशीज आज तक आज या आज से 10-20 साल पेले तक रिकॉर्ड की गई है तो सबसे बड़ा वुप सब्फाहिलम का सबसे बड़ा वुप्समू है यह वर्टिपरेटा अब अपन चलेंगे कि इसको किस कि अधार पर बाटा पिच्छे वड़े वीडियो में बता है था और पर्जेंट सेंड अप्सेंस ओफ दि जॉज्ज यानि जबड़ों की उपस्तिती और अनपस्तिती के अधार पर इस सब इस ग्रूप को दो डीजन्स में बटा एक डीजन्स का नाम है एगनेथा दूसरे का नाम है नेथोस्टोमेटा देखिए आप एगनेथा का ग्रिक वर्ड ए मिंस अपसेंट ग्रेथोस मिंस जो यानि ऐसे जन्तों का समूद जिसमें जबड़े अपसेट होते हैं वो डीजन्स के लएगा एगनेथा इसके एक डब उल्टा नेथोस्टोमेटा में देखिए ग्रिक वर्ड नेथोस मिंस जो स्टोमा मिंस माउप एटा मिंस ग्रूप ऑफ एनिमल्स जन्तों का ऐसा समूद जिसके मुख गुहा में जबड़े पाई जाते हैं मुख नाम नहीं लेंगे मुख गुहा में मुख छिदर के पीछे कि मुख जो है या मुख छिदर जो रहे यह तो एलिमेंट्री केनाल का अगरतम छिदर का नाम आता है बटी से मुख मुख केली से प्राइब करेंगे इनको अपनों तुन्ला प्मां गरूप से अदेंद करेंगे खेर अगनेंट्ह में ट्रूज याइन व स्सेयलन विए जबड़े अनुपस्तित हें जतकी इंभ दश की मुख पर जैं़ यानि वास्तिक जबड़े पाई लते हैं। और इट नम्मर शेकंड क्रेनियम की रूप जो है छत जो है वो जिल्ली नुमा होती है और नेट और स्टोनेटा में क्रेनियम की छत सालिड होती है द्रड होती है ठास होती है। तीसरा एड्रेथा के अंदर एक मीडियन यानि मद्धे में नासा शिद्र पाई जाता है मन नौस्ट्रिल होता है जदकी नेट और स्टोनेटा के अंदर दो नौस्ट्रिल होते हैं जैसे अपने में देखो दो नासा द्वार होते हैं नासा शिद्र होते हैं। fourth point paired appendages absent in agnetha यानि युगमित उपांग नहीं पाई रते जब किनेथ और स्ट्रमेटा में नितांत रूप से युगमित उपांग उपस्तित होंगे मचलिया हैं तो फिंस और बाकी के जन्तों एमपीपिया रेप्टेलिया एवीज मेमेलिया हैं तो अगरपाद और पश्चपाद या फॉर लिम्स या हैड लिम्स की रूप में पाई जाएंगे पाँचों पढ़ देखिए नौतो कोल्ड फरजेन्ट लाइफलॉंग यह अनि पूरे जिवन काल में नौतो कोल्ड पाई जाती है एगनेता में जबकि ने तोस्टों बेटा के अंदर ये नोट अकॉट किस में ट्रांसफर्म हो गई किस में रुपांतरित हो गई वर्टिवल कॉलम में हो गई कैसे रूक देंड में हो गई बैक बॉन में हो गई जिसको रिड़ की हड़ी करते हैं जिए पॉइंटर्नल येर टीन परकार की येर होते हैं अक्स्टनल येर मिडल इंटर्नल येर इसकी इंटर्नल येर एगनेथा में तो दो ही सेमिसर्कुलर में एगनेथा के अंदर तीन परकार की करण बतायते हैं उसमें इंटर्नल येर की बात कर रहा हूं में दो सेमिसर्कुलर के नाल होती हैं अर्धसंद्राकार नलिकाएं होती हैं जब कि नेट ऑस्टोमेटा के अंदर ये तीन सेवी सर्कुलर केनाल या अर्द संद्राकार में लिखाएं पाई जाती हैं आप को ये समझ में आ गया होगा पसंद भी आया होगा अगर कोई विशंगती लगे तो आप मेरे कमेंट बॉक्स पे मेरे चैनल पे कमेंट बॉक्स पे कमेंट कर दीजिए ताकि मैं इसमें शुदार कर सकूँ और आप जुड़े रहें ऐसे ही आपको प्रति दिन वीडियोज मिलते रहेंगे धन्यवाद